वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूँ राज और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि डोमेस्टिक फ़्लाइट में कितना कैश लेकर जा सकते हैं। यदि आप इंडिया के अंदर ही कहीं जा रहे हैं और फ़्लाइट पकड़ रहे हैं तो आप उनचास हज़ार रुपये यानी फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ आप बिना किसी प्रूफ के ले जा सकते हैं और आपको पैन कार्ड की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन दोस्तों, यदि आप ज़्यादा रुपए लेकर जाना चाहते हैं तो भारत की जो गाइडलाइन के अनुसार दो लाख रुपए आप लेकर जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको इनकम प्रूफ दिखाना होगा, आपको प्रूफ दिखाना होगा कि वो पैसा कहाँ से आया है। और दोस्तों, जब से डी मोनेटाइजेशन हुआ है तब से कम लोग ही कैश लेकर जाते हैं, क्योंकि अब ऑनलाइन ट्रांजैक्शन हो जाता है और प्लास्टिक मनी यूज़ करते हैं, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, एटीएम कार्ड है, ये सब लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं। और फ़्लाइट में कैश लेकर चलना सेफ़ भी नहीं होता है। तो इस वीडियो में मैंने आपको यही जानकारी दी कि आप उनचास हज़ार रुपये यानी फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ आप लेकर जाएंगे तो आपको कोई भी कुछ नहीं कहेगा। लेकिन ज़्यादा रुपए आप लेके जाना चाहते हैं तो दो लाख रुपए तक आप लेकर जा सकते हैं, लेकिन आपको इनकम प्रूफ दिखाना होगा कि वो पैसा आपके पास कहाँ से आया है। ये जानकारी पसंद आई है तो कमेंट करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।